भाग चार। यह सभी को अवगत है कि किसी समय सप्तग्राम बहुत समृद्ध शालिनी नगरी थी। रोमनगर से यवद्वीप तक के सारे व्यवसायी इस महानगरी एकत्रित होते थे। लेकिन बंगाली दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी में इस नगरी की समृद्धि में कमी आई। इसका प्रधान कारण यही था कि उस समय महानगरी के धरती को धोती हुई जो नदी बहती थी, वह क्रमशः सूखने और पतली पड़ने लगी। अतः बड़े बड़े व्यापारी जहाज़ इस संकरी राह से दूर ही रहने लगे। इस तरह यहाँ का व्यवसाय प्राय लुप्त होने लगा। वाणिज्य प्रधान नगरों का यदि व्यवसाय चला गया तो सब चला गया। सप्तग्राम का सब कुछ गया। बंगाली ग्यारहवीं शताब्दी में इसकी प्रतियोगिता में हुगली नदी बनकर खड़ी हो गई। वहाँ पोर्तुगीज लोगों ने व्यापार प्रारंभ कर दिया। सप्तग्राम की धन लक्ष्मी यद्यपि आकर्षित होने लगी, फिर भी सप्तग्राम एक बारगी सीमित हो न सका। तब तक वहाँ फौजदार आदि राज अधिकारियों का निवास था, लेकिन नगरी का अधिकांश भाग बस्तीहीन होकर गाँव का रूप धारण करने लगा। सप्तग्राम के एक निर्जन उपनगर भाग में Nav Kumar का निवास था। इस समय सप्तग्राम की गिरी हुई दशा के कारण अधिक आदमियों का आगमन न होता था। राजपथ बेलों और फूलों से ढके हुए थे। Nav Kumar के घर के पीछे फैला हुआ घना जंगल है। घर के सामने कोई आध कोस दूरी पर एक नहर बहती है, जो वन को घेरती हुई पिछवाड़े के जंगल में बही है। मकान साधारण ईंटों का बना हुआ पक्का है। है तो दो मंजिला, किंतु आजकल के एक भाग के मकानों के जैसी ऊंचाई है उसकी। इसी घर की ऊपरी छत पर दो युवतियाँ खड़ी हो चारों तरफ़ देख रही हैं। संध्या का समय है। चारों तरफ़ जो कुछ दिखाई पड़ता है, अवश्य ही वह आँखों को मोहने वाला है। पास में ही एक तरफ़ घना जंगल है, जिसमें विविध प्रकार के पक्षी झुंड के झुंड बैठे कलरव कर रहे हैं। एक तरफ़ वह नहर मानो चांदी की रेखा की तरह बल खाती चली गई है। दूसरी तरफ़ नगर की चारों तरफ़ की फैली हुई ऊँची इमारतें अपना सर ऊँचा किए मानो कह रही हैं कि वसंत प्रिय मधुर सौंदर्य प्रियजनों का यहाँ निवास है। एक तरफ़ बहुत दूर नावों से सजी हुई भगीरथी की धारा है, जिसके विशाल वक्षस्थल पर शाम के अंधेरे का वस्त्र धीरे धीरे गहरा हो रहा है।
वे जो दो नवयुवतियाँ मकान के ऊपर खड़ी हैं, उनमें एक चांदनी के रंग वाली, बिखरी केश राशि के अंदर आधी छिपी हुई है, दूसरी कृष्ण के रंग की है। वह सुंदर मुख वाली सोलह वर्ष की है। उसका जैसा नाटा कद है, वैसे ही बाल चेहरा भी छोटा है। उसके ऊपरी हिस्से के चारों तरफ़ से घुंघराले बाल लटक रहे हैं। नेत्र अच्छे, बड़े, कोमल, सफ़ेद मानो बंद कली के समान है। छोटी छोटी उंगलियाँ साथनी के केशों को सुलझाती हुई घूम रही हैं। पाठक महाशय समझ गए होंगे कि वह चाँद के किरणों की रंग वाली और कोई नहीं, Kapal kundala है। दूसरी, कृष्ण के जैसी देह वाली उसकी ननद श्यामा सुंदरी है। श्यामा सुंदरी अपनी भाभी को बहू, कभी आदरपूर्वक बहन, कभी मृणा नाम से संबोधित कर रही थी। Kapal kundala नाम विकट होने के कारण घर के लोगों ने उसका नाम मृणमयी रखा है, इसीलिए संक्षिप्त में मृणा कहकर बुलाती है। हम लोग भी कभी कभी Kapal kundala को मृणमयी नाम से पुकारेंगे। श्याम सुंदरी अपने बचपन की याद की हुई एक कविता पढ़ रही थी।
বলে পদ্মরানী বদনখানি রেতে রাখে ঢেকে, ফুটায় কলি ছুটায় অলি প্রাণপতিকে দেখে। আবার বনের লতা ছড়িয়ে পাতা গাঙের দিকে ধায়, নদীর জল নামলে ঢল সাগরেতে যায়। ছি ছি সরম টুটে কুমুদ ফুটে চাঁদের আলো পেলে, বিয়ের কনে রাখতে নারী ফুলশয্যে গেলে। মরি এ কি জ্বালা বিধির খেলা হরিষে বিষাদ, পর পরশে সবাই রসে ভাঙে লাজের বাঁধ।
क्यों भाभी, तुम तपस्विनी ही रहोगी? मृणमयी ने उत्तर दिया, क्यों, क्या तपस्या कर रही हूँ? श्यामा सुंदरी ने अपने दोनों हाथों से खुले बालों को उठाकर कहा, तुम अपने इन खुले बालों की चोटी नहीं करोगी? मृणमयी ने केवल मुस्कुराकर श्यामा सुंदरी के हाथ से बालों को हटा लिया। श्यामा सुंदरी ने फिर कहा, अच्छा, मेरी साथ तो पूरी कर दो। एक बार हम गृहस्थों के घर की औरतों की तरह श्रृंगार कर लो। आखिर कितने दिनों तक योगिनी रहोगी? जब तक ब्राह्मण संतान के साथ मुलाकात नहीं हुई थी तो उस समय भी तो मैं योगिनी ही थी। अब ऐसे ना रहने पाओगी। क्यों ना रहने पाऊँगी? क्यों? देखोगी, तुम्हारे योग को तोड़ दूँगी। पारस पत्थर किसे कहते हैं जानती हो? नहीं। पारस पत्थर के स्पर्श से रांगा भी सोना हो जाता है। तो इससे क्या? औरतों के पास भी पारस पत्थर होता है। वह क्या? पुरुष। पुरुष की हवा से योगिनी भी गृहिणी हो जाती है। तूने उसी पारस पत्थर को छुआ है, देखना।
বাঁধাবো চুলের রাশ, পরাবো চিকন বাঁশ, খোঁপায় দোলাবো তোর ফুল, কপালে সিঁথির ধার, কাঁকালেতে চন্দ্রহার, কানে তোর দেব জোড়া দুল। কুঙ্কুম চন্দন চোয়া, বাটা তোরে পান গুয়া, রাঙা মুখ রাঙা হবে রাগে, সোনার পুত্তলি ছেলে কোলে তোর দিব ফেলে, দেখি ভালো লাগে কি না লাগে।
मृण्मयी ने कहा, ठीक, समझ गई। समझ लो कि पारस पत्थर मैं छू चुकी और सोना हो गई। चोटी भी कर ली, गले में चंद्रहार पहन लिया। चंदन, कुमकुम, चोआ, पान, इत्र सब ले लिया। सोने की पुतली तक हो गई। समझ लो यह सब हो गया। लेकिन इतना सब होने से क्या सुख हुआ? तो बताओ ना कि फूल के खिलने से क्या सुख है? लोगों को देखने का सुख है, लेकिन फूल का क्या? श्यामा सुंदरी के मुख की कांति गंभीर हो गई। सुबह सुबह की वायु के स्पर्श से कमल के फूलों की तरह आँखें नाच उठी। बोली, फूल का क्या? यह तो नहीं बता सकती। कभी फूल बनकर खिली नहीं, लेकिन तुम्हारी तरह कली होती तो खिलकर अवश्य दुख का अनुभव करती। श्यामा कुलीन पत्नी है। हम भी इस अवकाश में पाठकों को बता देना चाहते हैं कि फूल को खिलने में ही सुख होता है। पुष्प रस पुष्पगंध वितरित करने में ही फूल का सुख है। आदान प्रदान ही पृथ्वी के सुख का मूल है, तीसरा और कोई मूल नहीं। मृण्मयी वन में रहकर कभी इस बात को ठीक से समझ नहीं सकी, अतएव इस बात का उसने कोई जवाब न दिया। श्यामा सुंदरी ने उसे चुप देखकर कहा, अच्छा, यदि यह न हुआ तो बताओ तो भला तुम्हें क्या सुख है? कुछ देर सोचकर मृण्मयी ने कहा, बता नहीं सकती। शायद वही समुद्र के किनारे वन वन घूमने से ही मुझे सुख है। श्यामा सुंदरी कुछ आश्चर्य में आई। उन लोगों के यत्न से मृण्मयी जरा भी कृतज्ञ नहीं हुई। इस ख्याल से कुछ क्षुब्ध भी हुई, कुछ नाराज भी हुई। बोली, अब लौट जाने का कोई उपाय है? कोई उपाय नहीं। तो अब क्या करोगी? अधिकारी कहा करते थे, यथा नियुक्तोस्मि तथा करोमि, अर्थात जैसा करवाते हैं वैसा करता हूँ। श्यामा सुंदरी ने मुंह पर कपड़ा रखकर हंसकर कहा, बहुत ठीक महामहोपाध्याय महाशय, क्या हुआ? मृण्मयी ने एक ठंडी सांस लेकर कहा, जो विधाता करेंगे वही होगा, जो भाग्य में बदा है वही भोगना होगा। क्यों, भाग्य में क्या है? भाग्य में सुख है, तुम ठंडी सांस क्यों लेती हो?
सुनो, जिस दिन स्वामी के साथ यात्रा की, यात्रा के समय भवानी के पैर पर बेलपत्ती चढ़ाने गई। मैं बिना माता के पैर पर बेलपत्र चढ़ाए कोई काम नहीं करती थी। कार्य यदि शुभजनक होता तो माता अपने पैर से पत्र गिराती नहीं थी। यदि अमंगल का डर होता है तो माता के पैर से वह बेलपत्र गिर पड़ता है। अपरिचित व्यक्ति के साथ विदेश जाते समय शंका मालूम हुई। शुभाशुभ जानने के लिए मैं यात्रा के समय गई, लेकिन माता ने त्रिपत्र धारण नहीं किया। अतएव भाग्य में क्या है नहीं कह सकती। मृण्मयी चुप हो गई। श्यामा सुंदरी सिहर उठी। तृतीय खंड, भूतपूर्व में। Kapal kundala को लेकर Nav kumar ने जब सराय से घर की तरफ यात्रा की तो मोती बीबी ने वर्धमान की तरफ यात्रा की। जब तक मोती बीबी अपनी राह तय करें तब तक हम उनका कुछ वृतांत कह डालें। मोती बीबी का चरित्र जैसा घोर पापों से भरा हुआ है, वैसे ही अनेक तरह से सुशोभित है। ऐसे चरित्र का विस्तृत वृतांत पढ़ने में पाठकों को अरुचि न होगी। जब इनके पिता ने हिंदू धर्म बदलकर मुस्लिम धर्म ग्रहण किया तो उस समय इनका हिंदू नाम बदलकर लुत्फुन्निसा पड़ा। मोती बीबी इनका नाम कभी नहीं था। फिर भी छिपे वेश में देश विदेश भ्रमण के समय यह कभी-कभी नाम पड़ जाता है। इनके पिता ढाका में आकर राजकार्य में नियुक्त हुए, लेकिन वहां अनेक स्वदेशी लोगों का आना जाना हुआ करता था। अपने देश में जान पहचान वालों के सामने धर्म से भ्रष्ट होकर रहना भला जान नहीं पड़ता। अतएव वह कुछ दिनों में अच्छी ख्याति लाभ करके अपने मित्र अनेक धनी लोगों से पत्र लेकर सपरिवार आगरे चले गए। अकबर बादशाह के सामने किसी का गुण छिपा नहीं रहता था। शीघ्र ही इन्होंने अपने गुण प्रकट किए। इसके फल से वह आगरे के धनी लोगों में गिने जाने लगे। इधर लुत्फुन्निसा भी यौवन में पदार्पण करने लगी। आगरे में आकर इन्होंने फारसी, संस्कृत, नृत्य गीत, रसवादन आदि में अच्छी शिक्षा ग्रहण कर ली। राजधानी की सुंदरियों और गुणवतियों में यह प्रमुख बनने लगी। दुर्भाग्यवश लुत्फुन्निसा के पूर्ण युवती होने पर जान पड़ा कि उसके मन की स्थिति आसानी से दमन न होने देने वाली और भयानक है। इंद्रियों का दमन करने की न तो इच्छा थी और न ही क्षमता थी। अच्छे और बुरे में समान प्रवृत्ति थी। यह कार्य अच्छा है और यह बुरा, ऐसा सोच कभी उसने कार्य किया ही नहीं। जो अच्छा लगता था वही काम करती थी। जब सत्य कर्म से अंतःकरण सुखी होता तो वह करती और असत्य कर्म के समय भी वही करती।
यौवन काल की आसानी से दमन ना होने देने वाली मनोवृत्ति के अनुकूल ही लुत्फुन्निसा भी बन गई। उसके पूर्व पति वर्तमान हैं। धनी लोगों में किसी ने उसके साथ शादी न की। वह भी शादी की लालायित न रही। मन ही मन सोचा, फूल फूल पर घूमने वाली भ्रमरी को एक का बनाकर क्यों बांधूं? पहले कानाफूसी हुई, उसके बाद मुँह पर कलंक की कालीमा लग गई। उसके पिता ने विरक्त होकर उसे घर से निकाल दिया। लुत्फुन्निसा गुप्त रूप से जिन्हें कृपा वितरण करती रही, उनमें युवराज सलीम भी एक थे। एक धनी के कुल के कलंक का कारण होने पर पीछे बादशाह का कोप भाजन न बनना पड़े, इस कारण खुलकर सलीम शाह ने लुत्फुन्निसा को अपने महल में नहीं रखा। अब सुयोग मिल गया। राजपूत पति मान सिंह की बहन सलीम की प्रधान पत्नी हुई। युवराज ने लुत्फुन्निसा को अपनी पत्नी की प्रधान सहायिका बना दिया। लुत्फुन्निसा बेगम की सखी बन गई और परोक्ष रूप से युवराज की कृपा पात्र गिनी हुई। लुत्फुन्निसा जैसी बुद्धिमती महिला शीघ्र ही युवराज के हृदय पर अधिकार कर लेगी, यह अनुमान लगाना आसान है। सलीम के हृदय पर उसका अधिकार इस तरह बिना किसी प्रतियोगी के हो गया कि लुत्फुन्निसा ने प्रण कर लिया कि वह इनकी पटरानी होकर रहेगी। केवल लुत्फुन्निसा की ही ऐसी प्रतिज्ञा हुई, यह बात नहीं, बल्कि इसका विश्वास महल भर में हो गया। ऐसी ही आशामय स्वप्न में लुत्फुन्निसा का जीवन पति में लगा, लेकिन इसी समय उसकी नींद टूटी। अकबर बादशाह के कोषाध्यक्ष ख्वाजा अब्बास की कन्या मेहरुन्निसा मुस्लिम कुल की प्रधान सुंदरी निकली। एक दिन कोषाध्यक्ष ने युवराज सलीम और अन्य धनी को निमंत्रण देकर घर बुलाया। उसी दिन सलीम की मुलाकात मेहर के साथ हो गई। उसी दिन सलीम ने भी अपना हृदय मेहरुन्निसा को सौंप दिया। इतिहास प्रेमी मात्र इस घटना को जानते हैं। इसके बाद मेहर की शादी शेर अफगन के साथ हो गई। यह शादी अकबर बादशाह के षड्यंत्र का फल थी। यद्यपि सलीम को निरस्त होना पड़ा, लेकिन उन्होंने आशा का त्याग न किया। सलीम की चित्तवृत्ति लुत्फुन्निसा की उंगली में पहने दर्पण के समान थी। वह समझ गई कि शेर अफगन के जीवन की खैरियत नहीं और सलीम की पत्नी मेहर ही होगी। लुत्फुन्निसा ने सिंहासन की आशा त्याग दी। निपुण मुगल सम्राट अकबर की परमायु पूरी हुई, जिस प्रचंड सूर्य की प्रभा तुर्की से लेकर ब्रह्मपुत्र तक प्रदीप्त थी, उस सूर्य का अस्त हुआ। इस समय लुत्फुन्निसा ने स्वयं को प्रधान रख रक्षा के लिए एक दुस्साहसिक संकल्प लिया। राजपूत राजा मान सिंह की बहन सलीम की प्रधान पत्नी थी। खुसरू उनके पुत्र हैं। एक दिन उनके साथ अकबर बादशाह की बीमारी की बात चल रही थी, जिस संबंध में शीघ्र ही बादशाह की पत्नी बनने की बधाई लुत्फुन्निसा दे रही थी। प्रत्युत्तर में खुसरू की मां ने कहा, बादशाह की प्रधान पत्नी होने से मनुष्य जन्म सार्थक अवश्य होता है, लेकिन सर्वश्रेष्ठता उसकी है जिसका पुत्र बादशाह हो और वह बादशाह की माँ बने। यह उत्तर सुनते ही लुत्फुनिसा के हृदय में एक चिंतनीय षड्यंत्र का उदय हुआ। उसने उत्तर दिया तो ऐसा ही क्यों ना हो? वह भी आपके ही इच्छाधीन है। बेगम ने पूछा, यह कैसे? चतुरा ने उत्तर दिया, युवराज खुसरू को ही सिंहासन पर बैठाइए। इस बात का बेगम ने कोई जवाब न दिया। उस दिन फिर यह प्रसंग न उठा, लेकिन यह बात किसी को भूली नहीं। स्वामी के बदले पुत्र राज्य सिंहासन पर आसीन हो, यह बेगम की इच्छा अवश्य है, लेकिन मेहरुन्निसा के प्रति सलीम का प्रेम जैसे लुत्फुन्निसा के हृदय में कांटे की तरह खटकता है, वैसे ही बेगम के हृदय में भी खटकता है। मानसिंह की बहन एक तुर्कमान की कन्या की आज्ञाकारी होकर कैसे रह सकती है? लुत्फुन्निसा का भी इस विषय में गहरा तात्पर्य था। दूसरे दिन फिर यह प्रसंग उठा तो दोनों का स्वीकृत मत स्थिर हुआ। सलीम को त्याग कर खुसरू को सिंहासन पर बैठाना कोई असंभव बात न थी। इस बात को लुत्फुन्निसा ने बेगम को अच्छी तरह समझा दिया। उसने पूछा, मुगल साम्राज्य राजपूतों के बाहुबल पर स्थापित हुआ है और आज भी निर्भर करता है। वही राजपूत कुल तिलक मान सिंह खुसरू के मामा हैं और प्रधान राजमंत्री खान आजम खुसरू के ससुर हैं। इन दोनों आदमियों के खड़े होने पर कौन इनकी आज्ञा न मानेगा? फिर किसके बल पर युवराज सिंहासन पर अधिकार कर सकते हैं? राजा मान सिंह को राजी करना आपके ऊपर है। खान आजम और अन्य धनियों को तैयार करना मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। आपके आशीर्वाद से अवश्य कार्य पूर्ण करूँगी। लेकिन एक आशंका है कि कहीं सिंहासीन होने के बाद खुसरू मुझे इन दुराचारियों को निकाल बाहर ना कर दें। बेगम सहचरी का अभिप्राय समझ गई, हंसकर बोली, तुम आगरे में जिस धनी की गृहिणी होना चाहोगी, वही तुमसे विवाह करेगा। तुम्हारे पति पंच हजार मनसबदार होंगे। लुत्फुन्निसा संतुष्ट हुई, यही उसका उद्देश्य था। यदि राजपुरी में सामान्य स्त्री होकर रहना हुआ तो फूलों पर घूमकर रस लेने वाली भ्रमरी बनने से क्या फायदा हुआ? यदि स्वाधीनता ही त्याग करना होता तो बाल सखी मेहरुन्निसा की दासी होने में ही क्या हर्ज था? इससे तो कहीं अधिक गौरव की बात है कि किसी राजपुरुष के गृह की गृह स्वामिनी बनकर बैठा जाए। केवल इसी लोभ से लुत्फुन्निसा इस कार्य में लिप्त न हुई। सलीम उसकी उपेक्षा कर जो मेहर के पीछे पागल हो रहे हैं, उसका उसे प्रतिशोध भी तो लेना है।
खान आजम आदि आगरे और दिल्ली के धनी लुत्फुनिसा के अनुसार साधे हुए थे। खान आजम अपने दामाद के लिए उद्योग करेंगे, इसकी भी पूरी आशा थी। वह और अन्य धनी राजी हो गए। खान आजम ने लुत्फुनिसा से कहा, मान लो यदि हम लोग कार्य पूर्ण ना कर सके तो हम लोगों को अपनी बचाव की भी कोई राह निकाल लेनी चाहिए। लुत्फुनिसा, आपकी क्या राय है? खान, उड़ीसा के अतिरिक्त और कोई उपाय नहीं है। केवल उसी जगह मुगलों का शासन प्रखर नहीं है। उड़ीसा की सेना हमारे हाथ में रहना आवश्यक है। तुम्हारे भाई उड़ीसा के मनसबदार हैं। मैं कल प्रचार करूँगा कि वह युद्ध में आहत हुए हैं। तुम उन्हें देखने के बहाने से कल ही उड़ीसा की यात्रा करो। वहाँ का कार्य समाप्त कर तुरंत वापस आओ। लुत्फुनिसा इस पर राजी हो गई। वह अपना कार्य कर लौटते समय पाठकों से मिली है। तृतीय खंड, भाग दो। दूसरी जगह। जिस दिन Nav Kumar को विदा कर मोती बीबी या लुत्फुनिसा ने वर्धमान की यात्रा की, उस दिन वह एकदम वर्धमान तक पहुँच न सकी, दूसरी चट्टी में रह गई। संध्या के समय पेशमन के साथ बैठकर बातें होने लगी। ऐसे समय सहसा मोती बीबी ने पेशमन से पूछा, पेशमन, मेरे पति को देखा? कैसे थे? पेशमन ने कुछ विस्मित होकर कहा, इसके क्या माने? सुंदर थे या नहीं? Nav Kumar के प्रति पेशमन को विशेष विराग हो गया था। जिन अलंकारों को मोती ने Kapal kundala को दे दिया, उनके प्रति पेशमन का विशेष लोभ था। मन ही मन उसने सोच रखा था कि एक दिन मांग लूँगी। उस बेचारी की वह आशा नष्ट हो गई। अतः Kapal kundala और उसके पति दोनों के प्रति उसे जलन थी। अतएव स्वामिनी के प्रश्न पर उसने उत्तर दिया, दरिद्र ब्राह्मण की सुंदरता और कुरूपता क्या है? सहचरी के मन का भाव समझकर मोती ने हंसकर कहा, दरिद्र ब्राह्मण यदि धनी हो जाए तो सुंदर होगा या नहीं? इसके क्या माने? क्यों, क्या तुमने यह नहीं सुना कि बेगम के कहने के अनुसार यदि खुसरू बादशाह हो गए तो मेरा पति धनी होगा? ये तो जानती हूँ, लेकिन तुम्हारा पूर्व पति धनी कैसे होगा? तो हमारे और पति कौन हैं जो नए होंगे? मोती ने मुस्कुराकर कहा, मेरी जैसी सती के दो पति, ये बड़ी अन्याय की बात होगी। हाँ, यह कौन जा रहा है? जिसे देखकर मोती ने कहा कि यह कौन जा रहा है, उसे पेशमन तुरंत पहचान गई। वह आगरे का रहने वाला खान आजम का आदमी था। दोनों ही अलग हो गई। पेशमन ने उसे बुलाया। उस व्यक्ति ने आकर लुत्फुनिसा को कोर्निश कर पत्र दिया। बोला, खत लेकर उड़ीसा जा रहा था। बहुत ही ज़रूरी खत है। पत्र पढ़ते ही मोती बीबी की सारी आशा की बेल पर जैसे पाला पड़ गया। पत्र का मर्म इस प्रकार था। हम लोगों का यत्न विफल हो गया। मरते दम तक बादशाह अकबर हम लोगों को बुद्धि बल से परास्त कर गए। उनका परलोकवास हो गया। उनकी आज्ञा के बल से युवराज सलीम अब जहांगीर शाह हो गए। अब तुम खुसरू के लिए व्यस्त न होना। इस उपलक्ष्य में कोई तुम्हारी शत्रुता न करे, इस चेष्टा के लिए तुरंत आगरा आ जाओ। अकबर बादशाह ने किस तरह इस षड्यंत्र को विफल किया, यह इतिहास में अच्छी तरह वर्णित है। इस तरह उसके विस्तार की आवश्यकता नहीं। पुरस्कार देकर दूत को विदा करने के बाद मोती ने वह पत्र पेशमन को पढ़कर सुनाया। पेशमन ने सुनकर कहा, अब उपाय? पेशमन, थोड़ा सोचकर, अच्छा हर्ज ही क्या है, जैसी थी वैसी ही रहोगी। मुगल बादशाह की परिस्त्री माथरी किसी दूसरे राज्य की पटरानी की अपेक्षा भी बड़ी है। मोती, ये नहीं हो सकता। अब उस राजमहल में मैं रह नहीं सकती। शीघ्र ही मेहर के साथ जहांगीर की शादी होगी। मेहरुन्निसा को मैं बचपन से अच्छी तरह जानती हूँ। एक बार के पुरवासिनी हो जाने पर वही बादशाहत करेगी। जहांगीर तो नाम मात्र के बादशाह रहेंगे। मैंने उनके सिंहासन की राह में बाधा उपस्थित की थी, यह उससे छिपा न रहेगा। उस समय मेरी क्या दशा होगी? पेशमन ने प्राय रुआसी होकर कहा, तो अब क्या? मोती, एक भरोसा है। मेहरुन्निसा का चित्त जहांगीर के प्रति कैसा है? वह जैसी तेजस्विनी है, यदि वह जहांगीर के प्रति अनुरागिनी न होकर वस्तुतः शेर अफगन से प्रेम करती होगी, एक नहीं सौ शेर अफगन के मरवाए जाने पर भी मेहर कभी जहांगीर से शादी न करेगी। और यदि सचमुच मेहर भी जहांगीर की अनुरागिनी हो तो फिर कोई भरोसा नहीं है। मेहरुन्निसा का हृदय कैसे पहचान सकोगी? मोती ने हंसकर कहा, लुत्फुन्निसा क्या नहीं कर सकती। मेहर मेरी बचपन की सखी है। कल ही वर्धमान जाकर दो दिन उसकी अतिथि बनकर रहूंगी। और यदि मेहरुन्निसा बादशाह की अनुरागिनी ना हो तो क्या करोगी? पिताजी कहा करते थे, क्षेत्रे कर्म विधीयते। दोनों कुछ देर चुप हो रही। हल्की मुस्कुराहट से मोती बीबी के होंठ खिल रहे थे। पेशमन ने फिर पूछा, हंसती क्यों हो? एक ख्याल मन में आ गया। कैसा ख्याल? मोती ने यह पेशमन को ना बताया। हम भी उसे पाठकों को ना बताएंगे, बाद में प्रकट करेंगे।